नमस्कार मित्रों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। तो तुला राशि वालों, आने वाले अगले सात दिन यानी 25 अक्टूबर से 31 अक्टूबर तक का समय, जो कि महीने के अंतिम बचे हुए सात दिन हैं। और गौर करने वाली बात यह है कि 24-25 अक्टूबर को साल का अंतिम सूर्य ग्रहण भी लगने वाला है। तो ये सूर्य ग्रहण आपके परिवार के लिए, पैसों के लिए, नौकरी के लिए, स्वास्थ्य के लिए, बेरोजगारों के लिए, प्रेमी जोड़ों के लिए क्या असर लेकर आने वाला है? तुला राशि वालों को किस बातों का ध्यान रखना होगा, किन गलतियों से बचकर रहना होगा? वीडियो के बीच बीच में सावधानियां तो हमने बता ही दी है, लेकिन सबसे खास बात यह है कि अंत में उपाय भी दे दिए हैं। इन उपायों को करके आप बहुत सारा लाभ प्राप्त कर सकते हैं, अपनी ज़िंदगी को बदलते हैं। तो थोड़ा सा समय आप निकालें और वीडियो को बिल्कुल अंत तक ज़रूर देखें। सबसे पहले माँ लक्ष्मी के सच्चे भक्त अभी के अभी वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी लिखें। आपके सारे बिगड़े काम बनेंगे। आने वाले अगले सात दिन आपके करियर और कारोबार के सिलसिले में छोटी यात्रा लेकर आने वाले हैं। यानी जैसे ही दिवाली का त्यौहार निपटेगा, आप तुरंत ही यात्रा पर लग जाएंगे, जो कि व्यवसाय के सिलसिले में होने वाली है। कोई प्रभावी व्यक्ति आपकी ज़िंदगी में आएगा और आपके करियर कारोबार को आगे बढ़ाने में बहुत मदद करेगा। यदि आप अपने प्रमोशन या ट्रांसफ़र की राह तक रहे थे तो संभव है कि इन सात दिनों में आपकी यह मनोकामना ज़रूर पूरी होगी। आपका प्रभाव न सिर्फ कार्य क्षेत्र में बल्कि समाज में भी बढ़ेगा, क्योंकि सूर्य ग्रहण का प्रभाव आपकी राशि पर कुछ ऐसा पड़ रहा है कि राजनीति से जुड़े लोगों को अब बड़ी जिम्मेदारी सौंपी जा सकती है। यदि भूमि भवन के क्रय विक्रय की आप सोच रहे थे तो इस अक्टूबर माह के बिल्कुल अंत तक आपकी यह ख्वाहिश पूरी हो सकती है। भूमि भवन से जुड़े सौदे आपको अच्छा खासा लाभ दिलवा सकते हैं, लेकिन प्रेम संबंधों की दृष्टि से थोड़ा सा सावधान रहना होगा। अगर आप किसी को अपने प्रेम का इजहार करना चाहते हैं तो बात बन सकती है, लेकिन बहुत कॉन्फिडेंट के साथ, आत्मविश्वास के साथ आपको अपनी बात रखनी होगी। बिल्कुल भी घबराना नहीं है, वरना बात बिगड़ जाएगी। अपने सपनों को पूरा करने के लिए इन सात दिनों में और साल के अंतिम बचे हुए दिनों में आपको खूब जमकर पसीना बहाना होगा। आपको अपने कार्यों में सफलता पाने के लिए अतिरिक्त श्रम, अतिरिक्त प्रयास करना होगा और इस दौरान आपको पैतृक संपत्ति की प्राप्ति हो सकती है या फिर किसी अन्य ज़मीन या मकान से जुड़े विवाद को दूर करने के लिए भी भागदौड़ करनी पड़ सकती है। यदि संभव हो तो कोर्ट कचहरी जाने की बजाय घर परिवार में बैठकर अगर मसलों को सुलझा लेंगे तो बहुत फ़ायदे की बात आपके लिए रहेगी। इस दौरान आपके इष्ट मित्रों का आपको पूरा सहयोग मिलेगा, जिनके बलबूते पर लंबे समय से अटके हुए काम को भी पूरा करने में आप कामयाब रहेंगे। यदि किसी प्रियजन के साथ आपके संबंध बिगड़ जाते हैं तो इस सप्ताह के अंत तक सारी गलतफहमियाँ दूर होगी और अच्छे रिटर्न यहाँ पर आने वाले हैं। लेकिन आपको भी ज़िंदगी में एक बात हमेशा ध्यान रखनी है कि जिस प्रकार से पतझड़ के बिना पेड़ पर नए पत्ते नहीं आते, वैसे ही ज़िंदगी में बिना परिश्रम किए, बिना मेहनत किए अच्छे दिन नहीं आते। तो मेहनत करने में आनाकानी नहीं करनी है, मेहनत से ही आप निखरने वाले हैं और आलस्य से आप बिखरने वाले हैं। इस सप्ताह के मध्य भाग में मौसमी बीमारियाँ आपको चपेट में ले सकती है। देखिए, अब जैसे जैसे ठंड बढ़ रही है वैसे वैसे नकारात्मक ग्रह आपको कहीं ना कहीं से प्रभावित करने का विचार बना रहे हैं। तो अपनी सुरक्षा अपने साथ रखिए, थोड़े मोटे कपड़े पहनिए, समय के साथ शरीर को भी उस काबिल आपको बनाना है। और सुख सुविधा से जुड़ी चीज़ों पर धन खर्च हो सकता है। अब सावधानी आपको क्या बरतनी है, देखिए कई बार हम उत्साह में आ जाते हैं, त्यौहार का समय होता है, थोड़ा बहुत दिखावा भी करना होता है, तो हम क्या करते हैं, खर्चा बहुत ज़्यादा कर देते हैं। और जब महीने का अंतिम समय आता है, त्यौहार निकल जाता है, तब हमें पता चलता है कि यार ये तो बजट से ज़्यादा हो गया। तो वहाँ थोड़ा संभलना होगा, वरना बजट बहुत ज़्यादा बिगड़ सकता है, आपकी बचत भी ख़त्म हो सकती है। और व्यवसाय से जुड़े लोगों को थोड़े बहुत जोखिम उठाने पड़ सकते हैं, लेकिन रिस्क लेंगे तभी तो बाकियों से आगे निकलेंगे, क्योंकि इस तरह से व्यापार तो सभी कर रहे हैं, लेकिन अगर आप थोड़ा जोखिम उठाएंगे, अपने दम पर थोड़े रिस्क लेंगे, तो आगे बढ़ने का मौका भी आप ही को मिलेगा। तो ये अब आपके हाथ में है। प्रेम संबंधों की दृष्टि से बहुत सावधानी के साथ कदम आगे बढ़ाने की ज़रूरत है, वरना बनी बनाई बात बिगड़ सकती है। खास तौर पर उतावलापन तो आपको दिखाना ही नहीं है, और अपने प्रेम संबंध को जग जाहिर करने या फिर उसका प्रदर्शन करने से आपको बचना है, अन्यथा आपको कठिनाइयाँ झेलनी पड़ सकती है। और जो आपकी संतान है उन्हें लेकर के थोड़ी चिंता रहने वाली है, क्योंकि कहीं ना कहीं संस्कारों का थोड़ा सा कमजोरी यहाँ पर नज़र आ रही है। हम शुरू से कहते आए हैं कि अगर आप अपने बच्चों को खिलौने नहीं देंगे तो वो कुछ देर रोएगा, लेकिन अगर आप अपने बच्चों को संस्कार नहीं देंगे तो वो ज़िंदगी भर रोएगा। इसीलिए दोस्तों, सबसे पहले अपने बच्चों को संस्कारवान बनाइए। आपको अपने काम में किसी भी प्रकार की लापरवाही इन सात दिनों में नहीं करनी है, अन्यथा अगर आप एक नौकरी पेशा है तो आपके बॉस के गुस्से का शिकार आप हो सकते हैं और अपने काम को किसी और के भरोसे छोड़ना भी नहीं है। ऐसा करके तो बहुत बड़ी गलती मोल ले लेंगे। यदि आप पार्टनरशिप में व्यवसाय करते हैं तो धन एवं काम संबंधित सभी चीज़ों का हिसाब किताब करते रहना है, किसी के भरोसे नहीं बैठना है, वरना काम बिगड़ जाएगा। कामकाजी महिलाएँ जो भी वीडियो को देख रही हैं, अपने घर और जो कामकाज है उसमें संतुलन बिठाने में आपको थोड़ी दिक्कत आने वाली है, क्योंकि यूँ तो सामान्य दिनों में आप संभाल लेते हैं, लेकिन दिवाली के दिनों में व्यस्तता बढ़ जाएगी, घर पे भी व्यस्तता बढ़ जाएगी, कामकाज में भी बढ़ जाएगी, तो तालमेल आप नहीं बिठा पाएंगे। वह थोड़ा सा खुद को चिंताओं से बचा कर रखें। यदि आप अपने प्रेम संबंधों को विवाह में तब्दील करने की सोच रहे थे तो थोड़ा और इंतजार करना पड़ सकता है। जल्दीबाजी या भावनाओं में बहकर कोई कदम आपको नहीं उठाना है। खट्टी मीठी तकरार के साथ आपका जीवन साथी आपके साथ बहुत अच्छे से पेश आएगा, लेकिन आपको भी उन्हें समय देना है। ऐसा नहीं कि आप अपने काम में ही लगे रहे और परिवार को बिल्कुल भी समय न दे, ऐसा भी जीवन या रिश्तों में सही नहीं होता। विदेश संबंधित अगर आप काम करते हैं तो विदेश में जाकर अगर आप पढ़ाई करना चाहते हैं, करियर बनाना चाहते हैं तो अच्छी खबर इस सप्ताह में आपको मिल सकती है। लेकिन कार्य क्षेत्र में थोड़े बहुत गुप्त शत्रु परेशान करेंगे, फिर भी आपके पास अनुभव है और अपने अनुभव के बल पर आप इनसे बच जाएंगे। इस दौरान किसी भी कागज़ पर साइन या हस्ताक्षर करने से पहले अच्छी तरह से उसे पढ़ लेना है, शुभचिंतकों की सलाह जरूर ले लेनी है। प्रेम संबंधों की दृष्टि से थोड़ा सावधान रहना है, हमने आपको बता दिया है। और परीक्षा प्रतियोगिता की तैयारी में जुटे छात्रों को मन चाही सफलता पाने के लिए इस सप्ताह में परिश्रम थोड़ा सा और बढ़ा देना है। जैसे ही त्यौहार निकलते हैं आपको पुनः अपने अध्ययन पर लग जाना है और अपने सपनों को साकार करके दिखाना है। थोड़ा मौसमी बदलाव है तो बीमारियों के शिकार हो सकते हैं। अपनों के साथ अपना भी ध्यान रखें। यदि आप किसी के सामने बहुत ज़्यादा अभद्रतापूर्वक कहेंगे या वाणी को विनम्र नहीं रखेंगे तो बदले में जवाब भी वैसा ही मिलेगा। तो विनम्र बनिए। विनम्रता में जो मज़ा है वो अकड़ में नहीं है, वो घमंड में नहीं है। तो मीठी बोली बोलिए, स्वर अच्छा रखिए, लोगों के दिलों पर जो आपको राज करना है उसका यही तरीका है। अब दोस्तों उपाय आपको बताना चाहते हैं, बड़े दिल से उपाय बताएंगे, एक एक उपाय ध्यान से सुनिएगा, ये उपाय आपकी भी किस्मत बदल देगा। जिसमें जो सबसे पहले नंबर का उपाय है वो दिवाली की रात के लिए है। दिवाली की रात को आपको क्या करना है, जब आप माता लक्ष्मी की पूजा कर रहे हैं तो पूजा में आप दीप तो ज़रूर प्रज्वलित करेंगे। जो दीपक है उसके अंदर एक दो लौंग आपको डाल देनी है, बस इतना सा काम आप कर लीजिए। और ये दीपक रात भर जले इसका ध्यान रखिएगा। आप भले जग सकते हैं, इसका ध्यान रख सकते हैं, इसे एक ले, ले उस का, कांच की लेम के अंदर रख सकते हैं। आपको बहुत अच्छा फ़ायदा इस उपाय से देखने को मिलेगा। दूसरा उपाय हम आपको बताएंगे दोस्तों भाई दूज के लिए। भाई दूज के दिन आपको थोड़ा बहुत दान पुण्य करना है, ताकि आपके जीवन में जितने भी आपके भाई हैं या बहन हैं उन्हें बहुत फ़ायदा इससे होगा। दान पुण्य में आप छोटे बच्चों को पटाखे बांट सकते हैं, मिठाइयाँ बांट सकते हैं, बस उनके चेहरे पर प्रसन्नता आनी चाहिए और ये प्रसन्नता आपके जीवन को भी रंगीन बना देगी, इस बात की गारंटी है। तो तुला राशि वालों, आज की वीडियो में हमने बात की आने वाले सात दिनों के बारे में और हम आशा करते हैं आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। लाइक आप ज़रूर करेंगे, कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले। अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।